नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। लोकसभा चुनाव के रिजल्ट आ चुके हैं और देश में एनडीए सरकार बनने को लेकर के तारीखों का भी ऐलान हो चुका है। 9 जून को नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेंगे और इन सबके बीच नरेंद्र मोदी की कैबिनेट में बिहार से कौन-कौन मंत्री बनेगा, यह सबसे बड़ा सवाल है। और सवाल है कि जदयू कोटे से कौन मंत्री बनेगा। तो आज इसी को लेकर के बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और जदयू के वरिष्ठ नेता ललन सिंह के बीच पटना स्थित मुख्यमंत्री आवास पे मुलाकात हुई है और मुलाकात अब खत्म हो चुकी है। अब जो बातें सामने आई हैं उसके अनुसार जदयू कोटे से फिलहाल दो मंत्रियों के सामने आने के नाम, नाम सामने आए हैं और उसमें एक नाम तो खुद ललन सिंह का सामने आ रहा है, जबकि दूसरा नाम रामनाथ ठाकुर का है। सूत्रों का कहना है कि इन दोनों नामों को लेकर के नीतीश कुमार और ललन सिंह दोनों के बीच जो बैठक हुई थी, इस बैठक में तमाम तरीके की चर्चाएं हुई और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब तीसरी बार अपनी कैबिनेट का गठन करेंगे तो उस दौरान जदयू जिन लोगों को मंत्री बनाएगा उसमें ललन सिंह और रामनाथ ठाकुर के ही नाम सामने आ रहे हैं। सूत्रों के अनुसार इन दोनों को नामों को लेकर के नीतीश कुमार भी सहमत हैं और इसमें कई प्रकार के समीकरणों को भी साधने की तैयारी है। दरअसल आज जो बैठक हुई, इस बैठक के बाद अगर हम बात आपको बताएं कि पहले कि रामनाथ ठाकुर कौन है, तो रामनाथ ठाकुर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर के बेटे हैं और लंबे अरसे से बिहार की सियासत में एक जाने पहचाने नाम है। वे बिहार में भी बिहार सरकार में मंत्री की भूमिका निभा चुके हैं और इतना ही नहीं, राज्यसभा में मौजूदा समय में वे जदयू संसदीय दल के नेता भी हैं। दरअसल अगर हम रामनाथ ठाकुर के पूरे के पूरे राजनीतिक इतिहास की बात करें तो जैसा मैंने आपको बताया कि ये बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर के बेटे रहे हैं, तो कर्पूरी ठाकुर की राष्ट्रीय स्तर पर एक विशेष पहचान रही है और इसी वर्ष कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया। रामनाथ ठाकुर ने बिहार में नीतीश सरकार में अलग-अलग मंत्रालयों में अहम भूमिका निभाई है, जिसमें उन्होंने नीतीश सरकार में वर्ष 2005 से 2010 के दौरान राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्रालय का अहम दायित्व संभाला। इसके अतिरिक्त उन्होंने कानून मंत्रालय और सूचना एवं जनसंपर्क विभाग जैसे विभागों को भी अलग-अलग समय में अपनी भूमिकाएं निभाते रहे हैं। और वर्ष 2014 में इनका निर्वाचन राज्यसभा के लिए हुआ और अप्रैल 2014 से लगातार वे राज्यसभा के सदस्य हैं। तीसरे, यह दूसरा मौका है जब लगातार रामनाथ ठाकुर को जनता दल यूनाइटेड ने राज्यसभा भेजा है और मौजूदा समय में ये राज्यसभा में जनता दल यूनाइटेड के नेता के तौर पे वहां मौजूद हैं। तो एक लंबा राजनीतिक अनुभव रखने वाले और एक ऐसे सियासी परिवार से आने वाले रामनाथ ठाकुर, जिनकी एक बड़ी राष्ट्रीय पहचान है, तो वे रामनाथ ठाकुर अब नीति, नीतीश कुमार के द्वारा नरेंद्र मोदी के कैबिनेट में मंत्री बनने के लिए एक नाम के तौर पे भेजे जा सकते हैं। और अगर हम बात करें रामनाथ ठाकुर के अतिरिक्त दूसरे नाम की, यानी कि ललन सिंह के नाम की, तो सूत्रों का कहना है कि ललन सिंह के नाम को लेकर के भी पूरी तरीके से सब कुछ तय हो चुका है और चाहे नीतीश कुमार हो या फिर नरेंद्र मोदी और जेपी नड्डा हो, इन सब के बीच ललन सिंह के नाम को लेकर के ही एक दिन पहले ही तमाम बातें हुई हैं। दरअसल जेपी नड्डा से एक दिन पहले ही यानी कि शुक्रवार को ही नीतीश कुमार की मुलाकात हुई थी और उस मुलाकात के बारे में कहा जा रहा है, सूत्रों का कहना है कि उस मुलाकात में नीतीश ने साफ कर दिया था कि इस बार जदयू कोटे से जो दो मंत्री बनेंगे उसमें एक नाम तो ललन सिंह का तय है। और ललन सिंह कौन है? तो ललन सिंह बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बेहद खास लोगों में एक माने जाते हैं और पिछले करीब 40 वर्षों से दोनों की दोस्ती बताई जाती है। इतना ही नहीं, ललन सिंह और नीतीश कुमार दोनों बिहार की सियासत में जदयू को आगे बढ़ाने में अलग-अलग समय में मुख्य रणनीतिकार की भूमिका निभाते रहे हैं और ललन सिंह कुछ महीने पूर्व तक जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी थे। इतना ही नहीं, वे लोकसभा में अलग-अलग समय में चाहे बेगूसराय हो या फिर मुंगेर हो, उससे चार बार निर्वाचित हो चुके हैं, राज्यसभा के भी सदस्य रहे हैं और बिहार विधान परिषद के भी सदस्य रहने के साथ ही नीतीश सरकार में मंत्री की भूमिका भी निभा चुके हैं। तो एक लंबा राजनीतिक अनुभव रखने वाले ललन सिंह को इस बार नरेंद्र मोदी के कैबिनेट में मंत्री बनाने को लेकर के जदयू की ओर से पूरी तैयारी बताई जा रही है। और आज जो नीतीश और ललन सिंह की अभी-अभी एक अन्य मार्ग पर मीटिंग हुई है, उस मीटिंग में भी इन्हीं नामों को लेकर के अंतिम रूप देने की चर्चा है। तो कल यानी कि 9 जून को नरेंद्र मोदी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेंगे और इस दौरान उनके कैबिनेट के भी कई सहयोगी मंत्रिमंडल के में जो शामिल होंगे वे सब मंत्री पद की शपथ लेंगे। तो बिहार से एक बड़ी खबर कि बिहार से जदयू कोटे से जो दो मंत्रियों के नाम अभी फाइनल होने की बातें सामने आई हैं, उसमें एक नाम नीतीश कुमार के खास नेताओं में एक माने जाने वाले ललन सिंह का है, तो दूसरा उनके एक और खास नेता रामनाथ ठाकुर का है।